हेलो दोस्तों, welcome to my channel. चलो आज कुछ DIY करके इस वॉल का लुक थोड़ा सा चेंज करते हैं। एक्चुअली ये वॉल डाइनिंग रूम में है और ना इसमें बहुत सारा, ये बहुत प्लेन सा वॉल था, तो मैंने कुछ घर के ही मेरे पास कपड़ा पड़ा था, तो मैंने कहा थोड़ा सा ना DIY करके देखती हूँ, अगर अच्छी लगेगी, थोड़ी सी लुक चेंज करती हूँ। तो मेरे पास ये किचन प्रिंट वाला कपड़ा था जिसको मैंने राउंड कट कर लिया है, और जो ये अपनी embroidery hoops होती है ना, उसके अंदर मैं इनको फ्रेम कर दूंगी। इसको ऐसे मैंने इसको टाइट इसके अंदर वो कर लिया है और अब इसके अंदर मैं इसको टाइट से फ्रेम करके रख दूंगी। और ये मेरी फिशेस देखती रहती हैं सारा दिन, मेरे साथ खेलती रहती हैं, ऐसे ही इधर उधर घूमती रहती हैं। और ये है वो वॉल जिसकी मैं बात कर रही थी। तो ये मेरा आइडिया नंबर 2 है। इसमें मैंने क्या करा था, मेरा स्टेंसिल एक नॉर्मल स्टेंसिल के साथ एक एक्राइलिक के साथ मैंने इसके ऊपर ये प्रिंट बना लिया है। एंड थर्ड आइडिया जो आज मैं शेयर कर रही हूँ वो ये है कि मेरे पास जो मेलेमाइन की प्लेट्स होती हैं जो अभी वेस्ट हो गई थी, मतलब यूज़ नहीं हो रही थी किचन में, तो उसके ऊपर मैंने नॉर्मल नैपकिन के साथ डेकोपेज कर लिया है। और एक इसको वॉल हैंगिंग बनाएंगे हम। एक तो ये लाइट वेट है, आराम से हैंग हो जाएगी, कोई वेट नहीं है इसका। और इसको अच्छे से डेकोपेज करने के बाद मॉड पॉज ऊपर से मैं करके, ताकि इसका थोड़ा वार्निश वाला लुक आ जाए। इसको वार्निश करने के बाद इसके ऊपर एक छोटा सा कोट लिखूंगी और इसको थोड़ा सा डेकोरेट और करके इसको मैं एक वॉल हैंगिंग इसको हम बना लेंगे। और इसको और इन्हेंस करने के लिए जो मैं थर्ड आइडिया यूज़ कर ली हूँ, सॉरी फोर्थ आइडिया, वो ये है कि नॉर्मल जो पेपर ग्लास आते हैं उनको हम हाफ सेंटर में से कट कर लेंगे और उसका आधा पार्ट जो है, एक साइड जो है गिलास की, उसको मैं प्लेट के ऊपर चिपका दूंगी। नॉर्मल किसी भी ग्लू से आप इसको चिपका दीजिए, आराम से ये स्टिक हो जाता है। और इसको स्टिक करने के बाद इसके अंदर मैं थोड़े से, मेरे पास वेस्ट फ्लावर्स पड़े थे जो अभी यूज़ नहीं हो रहे कहीं भी, बहुत पुराने पड़े हुए हैं, तो उनको मैं कट करके बीच बीच में इसके अंदर वो फ्लावर्स लगा देंगे। तो ये एक हमारा बड़ा अच्छा सा छोटा सा वॉल हैंगिंग तैयार हो जाएगा। इसको आप कहीं भी हैंग कर सकते हैं। मेरे तो डाइनिंग रूम की वॉल खाली है इसलिए मैं उसके लिए ये बना रही हूँ। आप कहीं भी बालकनी में, डोर के ऊपर, तो बस कुछ कुछ अपनी क्रिएटिविटी यूज़ करते रहा करिए। ये देखिए मैंने ऐसे पुराने फ्लावर्स हैं, इनको कट कर लिया और इनको उसके अंदर डाल दूँगी। और ये एक किचन नैपकिन था जो जिसका प्रिंट मुझे बड़ा अच्छा लगता है, लाइट सा बेस, इसके जो कलर्स हैं बड़े प्यारे से। इसके ऊपर मैंने नॉर्मल fabric paint के साथ एक बुद्धा पेंट कर लिया है और इसको मैंने थोड़े बोल्ड कलर्स में करा है ताकि ये लाइट प्रिंट के ऊपर दूर से नज़र आए। और इसको भी मैं साइड्स इसकी कट कर लूँगी और इसको भी मैंने ऐसे ही उसमें अपना embroidery hoop में डाल दिया है। और अब इसको हम किसी भी ग्लू के साथ स्टिक कर देंगे ताकि ये टाइट रहे। तो मैं यहाँ फेविकोल के साथ इसको अच्छे से टाइट करके स्टिक कर दूँगी ताकि ये ढीला नहीं हो। जैसे आप कभी साफ़ करते हो या उतारते हो तो आपको ये लूज़ ना लगे कपड़ा इसके अंदर, इसलिए इसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे। और जो दूसरा फ्रेम हमने कट करा था अभी, जिसका जो पहले हमने करा था, उसको भी मैं ऐसे पीछे से अच्छे से स्टिक कर दूँगी ताकि ये टाइट, अच्छे से टाइट फ्रेम में नज़र आए। सो ये सारा करने के बाद हम ये जो है देखेंगे कि हमारी वॉल कैसी तैयार हुई है। इसे आपने अच्छे से स्टिक करना है ताकि ये पीछे से निकले नहीं। ये थोड़ा fabric भी मोटा था तो इसको थोड़ा टाइम लग रहा है स्टिक करने में। तो ऐसे करके हमने ये अपने वॉल हैंगिंग्स बना लिए हैं। और अब देखते हैं हमारी वॉल का फाइनल लुक कैसा है। तो आप मुझे बताइएगा ज़रूर आपको ये DIY wall decor कैसा लगा। इसमें बिल्कुल ज़ीरो बजट के साथ मैंने ये किया है। And please subscribe my channel.